Welcome to our channel easy and deep way.
आज हम स्वास्थ्य, शारीरिक एवं योग शिक्षा यानी health physical and yoga education subject में important MCQ की सीरीज शुरू करने जा रहे हैं। तो कुछ बच्चों के कमेंट्स आ रहे हैं कि मैम हिंदी में भी MCQ प्रोवाइड करवाइए, तो उनके लिए हम लेके आए। अगर हमें इसमें रिस्पॉन्स अच्छा मिला तो हम हर एक सब्जेक्ट्स की सीरीज लेकर आएंगे। शुरू करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। संतुलित आहार यानी बैलेंस डाइट शब्द को परिभाषित करें। तो बैलेंस डाइट, संतुलित आहार क्या होता है कि हम सही अनुपात में हर एक पोषक तत्वों को लें, ठीक है। तो ऑप्शन क्या है इसमें? सही अनुपात में कुछ पोषक तत्व युक्त आहार नहीं, सही अनुपात में अधिकांश पोषक तत्वों से युक्त आहार नहीं, अधिकांश नहीं, सही अनुपात में सभी पोषक तत्वों से युक्त आहार। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन सी, ठीक है। तो पोषक तत्व कौन-कौन से होते हैं कि जो हमारे विटामिन्स, मिनरल्स, फैट्स, कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं जो हमारे शरीर को हेल्दी फिट रखने में मदद करते हैं। नेक्स्ट है शारीरिक विकास में मदद करता है। तो शारीरिक विकास में क्या मदद करता है देखते हैं। उचित वृद्धि और विकास, शरीर की विभिन्न प्रणालियों का समुचित कार्य, बेहतर न्यूरोमस्कुलर यानी तंत्रिका पेशीय समन्वय के माध्यम से कौशल का विकास। तो उपरोक्त सभी। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन डी कि शारीरिक विकास में ग्रोथ एंड डेवलपमेंट, उचित वृद्धि और विकास के साथ साथ हमारे हर एक शरीर की प्रणालियों का भी विकास होना चाहिए। हमारा न्यूरोमस्कुलर सिस्टम यानी कि हमारी नर्वस सिस्टम, मसल्स वगैरह भी फिट होनी चाहिए, ठीक है। तो इसका आंसर है डी। फिर है शारीरिक शिक्षा प्रशिक्षण के दौरान लिया जाता है। तो ट्रेनिंग में जो Physical एजुकेशन होती है उसमें क्या होता है? प्राथमिक कक्षाएं होती है, माध्यमिक कक्षाएं होती हैं, प्राथमिक व माध्यमिक दोनों वर्ग होते हैं। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन सी, प्राथमिक और माध्यमिक दोनों ही वर्ग इंक्लूड होते हैं। नेक्स्ट है स्वास्थ्य शिक्षा क्या है? क्या होती है physical education? Health education. Health education होता है दवाओं के बारे में शिक्षा, यस, बीमारियों के साथ लोगों का इलाज कैसे करें इसके बारे में शिक्षा। देखो सिर्फ दवाओं के बारे में शिक्षा लेना स्वास्थ्य शिक्षा नहीं होता और बीमारियों से कैसे बचा जाए ये भी नहीं होता। स्वास्थ्य शिक्षा होता है कि जो व्यक्तिगत स्वास्थ्य को बनाए रखने की समझ को बढ़ावा दे, ठीक है। तो ऑप्शन सी होगा इसका आंसर। नेक्स्ट है निम्न में से कौन सा कारक स्वास्थ्य को प्रभावित करता है? तो स्वास्थ्य को प्रभावित करने वाला कारक देखिए, जैविक बायोलॉजिकल यस, पर्यावरण यानी इन्वायरमेंट यस, मनोवैज्ञानिक यस, उपरोक्त सभी। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन डी। तो स्वास्थ्य को सारे के सारे कारक फैक्टर्स इफेक्ट करते हैं।
नेक्स्ट है, स्वास्थ्य शिक्षा का एक उद्देश्य कौन सा है? तो क्या उद्देश्य होता है हेल्थ एजुकेशन का, देखते हैं। नए ज्ञान प्रदान करने के लिए रुचि जगाना, कुशल यानी कौशल मतलब स्किल्स में सुधार करना और अपनी समस्याओं को हल करने के लिए तर्कसंगत निर्णय लेने में परिवर्तन। बिल्कुल, हेल्थ एजुकेशन का मतलब है कि हम न्यू नॉलेज यानी कि नया ज्ञान प्राप्त करें, स्किल्स यानी कि कौशलता प्राप्त करें और अपनी समस्याओं को कैसे हल करें। फिर है लोगों की जीवन शैली व प्रथाओं को बढ़ावा देना और स्वास्थ्य को बनाए रखने के लिए प्रोत्साहित करना। बिल्कुल, कि कैसे हम अपनी हेल्थ को, स्वास्थ्य को एनहेंस यानी कि बढ़ावा दे सकते हैं, उसको मोटिवेट एनकरेज करना। फिर है लोगों के लिए उपलब्ध स्वास्थ्य सेवाओं के समुचित उपयोग को बढ़ावा देना। बिल्कुल, कि भाई उसको कैसे हम अपने स्वास्थ्य की सेवाओं को सबको बता सकते हैं, ये भी इसमें इंक्लूड होता है। तो उपरोक्त सभी होगा इसका आंसर। फिर है आसन यानी पोस्चर्स आपके स्वास्थ्य को कैसे प्रभावित करते हैं? तो देखिए जो आसन होते हैं वो दो तरीके के होते हैं, गुड पोस्चर यानी कि अच्छे जो हम ठीक ढंग से बैठते हैं चलते हैं, और एक होता है बैड पोस्चर जो हम अच्छे से नहीं लेते। तो उसमें दोनों ही इंक्लूड किए गए हैं। तो क्या होता है, अपने भोजन को पचाने के लिए इसे कठिन बनाए, अपने जोड़ कितने अच्छे से चलते हैं यह बताता है, सांस लेने में मुश्किल यानी कि पोस्ट आसन किसी भी चीज को मदद करता है। तो उपरोक्त सभी आंसर होगा इसका डी ऑप्शन। फिर कौन सा एक प्रकार का प्रदूषण नहीं है? तो प्रदूषण आपको पता है, भूमि प्रदूषण भी होता है, वायु प्रदूषण भी होता है, शरीर का प्रदूषण नहीं होता, जल का प्रदूषण भी होता है। तो ऑप्शन सी होगा इसका आंसर। फिर कौन सी नदी भारत की सबसे प्रदूषित नदी कहलाती है? तो भारत की सबसे प्रदूषित नदी कौन सी होती है? गंगा नदी को माना गया है, लेकिन आजकल कोरोना वायरस की वजह से वो काफी साफ सुथरी हो गई है। फिर है किस नदी, किस दिन को अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के रूप में मनाया जाता है? तो अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस 21 जून को मनाया जाता है। ठीक है, तो ऑप्शन बी होगा इसका आंसर। नेक्स्ट है योग शिक्षा में मदद करता है। तो योग शिक्षा, yoga Education में क्या हेल्प मदद करता है? एकाग्रता और उच्च स्तर की चेतना में, बिल्कुल मेडिटेशन हम करते हैं, अपने आप को कंसंट्रेशन करते हैं उसमें, जागरूकता की अपार मात्रा के लिए अग्रणी, आत्म अनुशासन और आत्म नियंत्रण। बिल्कुल, तो सभी में ये अपने डिसिप्लिन को मेंटेन करने में, सेल्फ कंट्रोल में, मेडिटेशन में, कंसंट्रेशन में, सब में ये मदद करता है। तो ऑप्शन डी होगा इसका आंसर। नेक्स्ट है योग शिक्षा का लक्ष्य व उद्देश्य बताएं। तो क्या लक्ष्य उद्देश्य होते हैं? छात्र को अच्छे स्वास्थ्य के लिए सक्षम करना, यस। मानसिक स्वच्छता का अभ्यास करने के लिए, बिल्कुल। भावनात्मक स्थिरता के अधिकारी, बिल्कुल। तो उपरोक्त सभी इसका आंसर होगा। नेक्स्ट है स्वास्थ्य को प्रभावित करने के का, वाले कारक बताएं। तो कौन कौन से कारक होते हैं जो स्वास्थ्य को प्रभावित करते हैं? जैविक कारक, बिल्कुल बायोलॉजिकल कारक होते हैं। संतुलित आहार, बैलेंस डाइट भी होता है। पर्यावरणीय कारक, इन्वायरमेंटल फैक्टर्स भी होते हैं। तो उपरोक्त सभी होगा इसका आंसर।
नेक्स्ट है स्कूल स्वास्थ्य कार्यक्रम में शिक्षक की भूमिका बताएं। तो स्कूल हेल्थ प्रोग्राम ये हमने वीडियो दी हुई है, आप देखना, उसकी भूमिका पता चल जाएगी आपको। पढ़ लेते हैं। छात्रों के स्वास्थ्य निरीक्षक के रिकॉर्ड यानी अभिलेख को बनाए रखना, यस। छात्रों की चिकित्सा परीक्षण, यस। संगोष्ठी और स्वास्थ्य शिक्षा आयोजित करना, तो उपरोक्त सभी होंगे इसके भूमिका। ठीक है, तो नेक्स्ट देखते हैं रक्त परिसंचरण यानी ब्लड सर्कुलेशन को रोकने का क्या कारण माना जाता है। छोटी नसों में रक्तस्राव, दिल का दौरा, एक सिर का घाव या उपरोक्त सभी। तो जो दिल का दौरा यानी हार्ट अटैक होता है तो हमारा ब्लड सर्कुलेशन रुक जाता है, तो ऑप्शन बी होगा इसका आंसर। नेक्स्ट है, आप सांस लेने की जांच करते हैं, कैसे करते हैं? सुनकर सिर्फ नो, गाल के साथ महसूस करके नो, बढ़ती छाती की तलाश करके नो। सभी चीजों को सुनकर भी, देखकर भी और महसूस करके भी हम सांस की जांच करते हैं, तो ऑप्शन डी होगा इसका आंसर। ठीक है, नेक्स्ट है, निम्न में से क्या जल प्रदूषण का प्राथमिक कारण माना गया है? तो जल प्रदूषण का क्या कारण, सब प्राथमिक कारण पूछा गया है उसने, पौधों से, पशुओं से या फिर मानवीय गति। तो ह्यूमन एक्टिविटीज सबसे ज्यादा इसके कारण माने गए हैं, तो ऑप्शन सी होगा इसका आंसर। नेक्स्ट है, सहन शक्ति व्यक्ति की कौन सी क्षमता है? तो सहन शक्ति से किस क्षमता का, एबिलिटी का पता चलता है? उच्च गति के साथ गतिविधि, शक्तिशाली गतिविधि, लंबी अवधि के लिए काम करना या विभिन्न क्रियाओं और आंदोलनों का प्रदर्शन। नहीं, सहन शक्ति जब हम किसी भी चीज को काफी देर तक करते रहते हैं, उसमें हम अपनी पेशेंस दिखाते हैं कि भी कोई बात नहीं, कई बार उसमें सफल होते हैं, असफल भी हो जाते हैं, तो उसको हमें पेशेंस से लगे रहना है, कैसे करना है। जैसे हम एग्जाम्स के लिए हमारे पास सिलेबस इतना होता है, टाइम कम होता है, तो लेकिन हम पेशेंस से बिना घबराए उसको कंप्लीट करते हैं। ठीक है, तो ऑप्शन सी होगा इसका आंसर। नेक्स्ट है, शारीरिक फिटनेस व्यक्ति की क्षमता है, कैसे? खुशी के साथ दैनिक दिनचर्या का काम, भारी वजन परीक्षण, मनोरंजक गतिविधि, इनमें से कोई नहीं। तो शारीरिक फिटनेस काम कैसे पता चलाते हैं? अगर हम खुशी के साथ अपनी दैनिक दिनचर्या को फिनिश खत्म करते हैं। लास्ट है इसमें, निम्न में से कौन सा प्राणायाम नहीं है? तो हमारे प्राणायाम होते हैं, उनमें से देखते हैं कौन सा नहीं है। अनुलोम विलोम है, कपालभाति है, जलनेति नहीं है, जलनेति प्राणायाम के अंदर नहीं आता, शीतली प्राणायाम भी होता है, तो ऑप्शन सी होगा इसका आंसर। ठीक है, तो अगर आपको ये सारे के सारे प्रश्न समझ आए हों तो इन्हें अपने सारे जिनको जरूरत है दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें ताकि उनको भी फायदा हो। ठीक है, और हमारे आगे वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और कोई भी अगर आपको डाउट है, कोई भी आपको परेशानी है तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं, हम उसको दूर करने की पूरी कोशिश करेंगे। Thank you.